आरी जो classes चली वी आज खल फ्री classes चल रही है उसमें हम बच्चों को English बोलना सिखा रहे हैं तो यह देखिए continuously बच्चे किस तरह से अपने आप में कुछ से sentences बना रहे हैं और बोल रहे हैं और उसके बाद बच्चे लिखने की practice भी करते हैं और किस तरह का interest ले रहे हैं तो दे confidence ज्यादा बढ़ सकें तो देखिए बच्चे किस तरह से perform कर रहे हैं जब हम बच्चें से सुनते हैं कुछ चीच बोलते हैं कुछ गलत बोलते हैं लेकिन एक चीज होती है कि जब बच्चा खड़ा हुर के बोलता है तो एक तरह को इसमे confidence 12 होता है कि नहीं मैं बोल रहा हू कि छोटे बच्चे होते हैं उनको संभालना थोड़ा मुश्किल होता है और पेरिंट्स भी ममिया भी इसी पाती है कि बच्चों को किस तरह से हमने चीज़े सिखा नहीं है और बहुत कम लेच में बच्चे पढ़ना लिपना स्टार्ट कर देते हैं चीज़ों को बोलना सबको सुन रही हैं कि वे कहीं गलत तो नहीं बोल रहे हैं उनको फिंट्स दे रही हैं कि अगर संटेंसे माइन में अपियर नहीं हो रही है तो उनके किस तरह से संटेंसे बनाने हैं किस तरह से बोलने हैं बच्चे को लिखना आता है या नहीं आता है यह अलग बात है लेक और उन प्राब्लम्स को जैसे हम साल्व करते जाते हैं वैसे हर बच्चा पढ़ना शुरू कर दिता है कि पढ़ने का इंटरस्ट तो हर बच्चे को उता है देखे बच्चे किस तरह से बोल रही हैं और जो भी बच्चे संटेंसे बना रहे हैं ये कुछ से क्रेट कर रहे हैं अपने माइंड से संटेंसे बना रहे हैं और इसके बाद ये सभी बच्चे लिखना स्टार्ट कर देंगे इस तरह से हमारे सभी बच्चे अपने आप में ही वाप करते हैं भीजसों को अंडिस्टेनड करते हैं. और अगर बच्चे को किसी भी तरह की प्रापलम हो तो हम बच्चों की Chief में जिस हमारी है हुटी है कि हम भच्छों का confidence ड्वल्प करें फ़्प बच्चे को कुछ सिखाएं जैकर इनसे confidence हो सूरा कि मैं बहुत कुछ सेख सकता है अब लिखना स्टार्ट करो सारे अब ये देखें सभी बच्चों ने लिखना स्टार्ट कर दिया है और जो भी वो अभी बोल रहे थे वो सारा कुछ अब अपनी नोट बुक्स में लिखे लिए बच्चे गलतियां तो बीच में करते ही है मिस्टेक्स भी होती है लेकिन ये होता है कि उनकी वर्ड फॉर्मेशन तो सही होती है और एक बार जो थोड़ा बोलना स्टार्ट कर दीते है तो उसके बाद एक प्रोसेस होता है जिसमें हम बताते हैं कि अपने स्पैलिंग किस तरह से लिखनी है कैसे इंप्रॉव करनी है अगर प्राब्लम है तो डेफिनिट्लि उनका सॉलुशन भी है और दीरे दीरे बच्चों में एक इंप्रॉमेंट होना शुरू हो जाती है आप जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी और कमेंट्स में अपने व्यूज शेयर करिएगा हम बच्चों के लिए अच्छे से अच्छा क्या कर सकते हैं उनमें कॉंफिडेंस कैसी ड्वेल्प कर सकते हैं नया आइडिया होगा तो कमेंट्स में जुरू लखिएगा